नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका टोटका मंत्रा में मैं आज आपको एक ऐसे उपाए के बारे में बताने वाला हूँ जो आपके जिन्दगी में बहुत ही मदद्गार साबित होगा दोस्तों, अगर आपके शादी एक ऐसे वेक्थी से हो गई है जिस व्यक्ति से आप प्यार भी नहीं करते और जबर्दस्ति आपको उस व्यक्ति के साथ रहना पड़ रहा है तो दोस्तों ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है आप इसको एंड तक देखिएगा आपको अजिक ऐसा उपाय बताऊँगा जैसे उस व्यक्ति से आपके विफा टूट जाएगा और आप उस शादी से अज़ाद हो जाएगे दोस्तों आपने किसी और से कभी प्यार किया था किसी से इश्क किया था किसी के साथ अपने वक्त गुसारे थे मगर घर्वालों के मर्जी के बगएर आप शादी नहीं करना चाहती थी तो आपकी शादी कहीं और हो गई है बगैर आपके मरसी के अब आप उनके साथ रहते तो हो लेकिन आपका उनके साथ बिल्कुल दिल नहीं लगता आप अपने पुराने प्रेमी को याद करते रहते हैं प्राइमी को याद करते हैं तो तो आप चाहते हों कि इस रिश्टे से बंधन से आप आजाद हो जाओ छोट जाओ और आप वापस अपने प्रेमी के पास चले जाओ को तो दोस्ते इस वीडियो के मादेम से मैं आपको आज एक ऐसा हो पाय ऐसा टोड़का बताने जो आपके सारी सुवेत समस्याओं का समाधान देदेगा और आपके संदिगी में खुशे हैं खुशे आ जाएंगे आप फिर से अपने प्रेमी और मुपए के पास वापस जावाएंगे कि देखिए को शेयर कीजीगा जिसको इस वीडिए की सब्सक्राइब कर लिए लाइक कर दीजे पहला इसा आने वूस में और वीडियो को दोस्तो आपको बार बजये के करीब आधीर 7 के समय आपको एक लाल कपड़े के उपर एकांत जगा पे बैठना है जहां पे आपको कोई परशान न करी वहां बैठके आपको दो नीमबू लेने हैं और दो नीमबू पे आपको अपने प्रेमी का नाम लिखना है और आपको अपने इस पती का भी नाम लिखना है उसके बाद उसके उपर आपको सिंदूर छिड़कना है सिंदूर छिड़कने के बाद आपको एक मंत्र का जाप करना है मंत्र होगा दोस्तो ओं शवाय नमहा गुरु गुरु स्वाहा इसका आपको एक सग्यावन बार जाप करना है दोस्तो उसके बाद उसके बाद देखेंगे कि आपकी जिन्दगी बदल जाएगी आपके प्रेमी आपके पास वापस आजेंगे और आपके शादी से हुपत हो जाएगे यहां तक बनने के लिए धन्यवाद चैनल को सुप्राइब कर लीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में